Hello friends, very welcome to you all. आज हम बात करने वाले हैं सेक्शन नंबर सिक्स वन के बारे में। सेक्शन नंबर सिक्स जो डील करता है, ये डील करता है residential status से। सर क्या होती है residential status? देखो, residential status सिटीजनशिप से बहुत अलग होती है। सिटीजनशिप आपको बाई बर्थ मिलती है। जैसे कि मैं इंडिया में पैदा हुआ तो मेरी जो सिटीजनशिप है वो इंडिया है, इंडियन हूँ मैं। वैसे आप जिस कंट्री में हो वो आपकी सिटीजनशिप है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट के पर्पस के लिए या हो सकता है किसी पर्पस के लिए आप दूसरे कंट्री में गए, वहाँ पे रुकते हो, तो वहाँ जितने दिन रुकोगे तो अगर आपने उस कंट्री का एक क्राइटेरिया फुलफिल किया कि आप इतने दिन तक इस कंट्री में थे, आपने एक क्राइटेरिया फुलफिल किया तो आप कहलाओगे उस कंट्री के रेसिडेंट। तो रेसिडेंट जो होता है वो कैसे निकलता है? वो निकलता है आपके किसी कंट्री में रहने से। हो सकता है कि मैं इंडिया का सिटीजनशिप तो हूँ क्योंकि मैं इंडिया में पैदा हुआ, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि मैं इंडिया का रेसिडेंट ना हूँ। क्यों? क्योंकि मैं इंडिया में रुका ही नहीं बहुत टाइम तक, मैं अब्रॉड चला गया पढ़ने या मैं अब्रॉड चला गया एम्प्लॉयमेंट के पर्पज़ से। तो आपको कहा जाता है कि सिटीजनशिप अलग चीज़ है जहां आप पैदा हुए, रेसिडेंट अलग चीज़ है जहां आप रह रहे हो। जिस कंट्री में रह रहे हो उस कंट्री का क्राइटेरिया फुलफिल करो, आपको उस कंट्री की रेसिडेंटशिप मिल जाएगी। तो आज हम वही देखेंगे कि कैसे निकालते हैं इंडिया में रेसिडेंट। सबसे पहली बात हमको जाननी होगी कि कितने टाइप के रेसिडेंट होते हैं। तो देखो, उसके लिए हम आते हैं अपने नोट्स पे। तो आज हम जो बात करने वाले हैं, पहले ये क्लियर कर लिया जाए कि हम बात करने वाले हैं सेक्शन नंबर सिक्स वन। देखो, सेक्शन नंबर सिक्स जो है पूरा डील करता है रेसिडेंट से, लेकिन सिक्स वन जो है वो सिर्फ डील करता है residential status of an individual. देखो, सेक्शन सिक्स क्या है? Residential status, लेकिन सिक्स वन क्या है? वो स्टेटस सिर्फ और सिर्फ individual के लिए, क्योंकि हमने देखा है पर्सन में individual है, H U F, firm, A O P, B O I, artificial judicial person and others. तो हमारे पास सेवन पर्सन है, हर पर्सन की अलग अलग क्राइटेरिया है इंडिया में। तो हम सबसे पहले बात करने वाले हैं सिक्स वन में individual को लेकर सिर्फ और सिर्फ। उससे पहले आपको सेक्शन सिक्स के बारे में कुछ बातें जाननी होंगी। सेक्शन सिक्स बोलता है कि रेसिडेंट कितने टाइप के हैं इंडिया में। सबसे पहला, सबसे पहला है ordinary resident. Ordinary resident clear है। जो सेकंड है वो आपके पास है not an ordinary resident.
क्लियर। और जो थर्ड है आपके पास वो है non resident. तो सेक्शन 6 क्या बोलता है? सेक्शन 6 बोलता है कि रेसिडेंटल आपके पास कितने हैं? तीन है। पहला क्या है? Ordinary resident. दूसरा क्या है? नॉट एन ordinary resident. तीसरा क्या है? Non resident. देखो मैं आपको कुछ हिंट देता हूँ, आप उस हिंट से थोड़ा समझना। जो ordinary resident है इसका मतलब है कि आप क्राइटेरिया 100% फुलफिल करते हो। आप इसको भी ऐसे याद करो जिससे आप आराम से समझ पाओगे। नॉट एन ऑर्डिनरी, इसका मतलब क्या है कि मैं ऑर्डिनरी नहीं हूँ बस, लेकिन रेसिडेंट तो हूँ, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है नॉट एन ऑर्डिनरी। मैं ऑर्डिनरी नहीं हूँ लेकिन रेसिडेंट तो हूँ। मतलब यहाँ पे आप 50% क्राइटेरिया फुलफिल करते हो। और जो तीसरा केस है non resident, वहाँ पे क्या है? वहाँ पे तो मैं रेसिडेंट ही नहीं हूँ, मतलब कि मैं क्राइटेरिया फुलफिल ही नहीं करता, या बोल दे लेस देन 50 करता हूँ, ठीक है। तो ये आपके पास तीन स्टेटस है। अब यही तीन स्टेटस आपको निकालने हैं कि एक individual, अगर हम बात करें कि एक individual कब बन जाएगा ordinary resident और कब बनेगा not an ordinary resident. Clear है? तो आज हम individual के बारे में बात करने वाले हैं सेक्शन नंबर 6 सब सेक्शन 1 के हिसाब से कि एक individual ऑर्डिनरी कब होगा, नॉट एन ऑर्डिनरी कब होगा और non resident कब होगा। तो आइए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है Akash Kumar Chauhan और आप मेरे साथ देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल exam bell. तो आओ अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया, ठीक, दो पार्ट्स बन गए इसके। एक पार्ट है ए, एक पार्ट है बी। ए जो पार्ट है उस पार्ट को हम बोलते हैं बेसिक कंडीशन, ठीक। हमने कहा कि ए क्या है? बेसिक कंडीशन, इसमें कोई भी ऐसी दिक्कत वाली बात तो नहीं होनी चाहिए। और जो बी आपके पास है उसको बोला गया एडिशनल कंडीशन। बी क्या है? एडिशनल कंडीशन। क्लियर है? देखो एक individual ordinary resident जब वो 100% फुलफिल करेगा तब बन पाएगा। तो हमने कहा कि ए प्लस बी, मतलब ए भी उसको फुलफिल करनी होगी और बी भी उसको फुलफिल करनी होगी। एंड का मतलब क्या होता है कि ए को भी और बी को भी। मैं और लिखता तो ए और बी में से कोई भी एक, लेकिन अब मैंने एंड लिख दिया, इसका मतलब क्या है कि आप A basic condition, B additional condition दोनों को फुलफिल करोगे। क्लियर है? अब जान लीजिए है कि बेसिक कंडीशन क्या होती है, एडिशनल क्या होती है, हम वो दोनों फुलफिल कर लेंगे तो क्या बन जाएंगे? Ordinary resident. तो बेसिक कंडीशन पे आते हैं।
तो जो बेसिक कंडीशन है उस बेसिक कंडीशन के अंदर भी दो कंडीशन है। अब आप देखना कितने ब्रांच बनते हैं इसके अंदर। इस बेसिक के अंदर भी दो कंडीशन है। जो पहली कंडीशन है इसको हम बोल देते हैं वन, जिससे हम इसे रिलेट कर पाएंगे ईजिली। ये वन है और जो दूसरी कंडीशन है वो टू है। यहाँ पे अच्छी बात यह है कि आपको बेसिक कंडीशन फॉलो करने के लिए वन और टू में से कोई भी एक कंडीशन फॉलो करनी होगी, मतलब यहाँ लगा हुआ है और, ठीक है, यहाँ पे और है। फिर से देखो, individual को ऑर्डिनरी बननी है तो उसको बेसिक के साथ साथ एडिशनल फुलफिल करना होगा, क्योंकि एंड का मतलब होता है प्लस, बेसिक प्लस एडिशनल। लेकिन बेसिक कंडीशन के लिए उसको वन और टू में से कोई एक ही कंडीशन फुलफिल करनी होगी, क्योंकि वहाँ लगा हुआ है और, ठीक है, कोई भी एक कंडीशन हम फुलफिल कर लेंगे। तो आगे देखते हैं वन कंडीशन क्या है। जो सबसे पहली कंडीशन है वो है 182 डेज, 182 डेज और मोर। इसका मतलब हुआ कि 182 डेज तो होना ही होना चाहिए या उससे ज़्यादा ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। इसने बोला कि पहली कंडीशन जो है वो ये कहती है कि आप प्रीवियस ईयर में 182 डेज और मोर उस कंट्री में स्टे किए हो आपने, तब आप बेसिक कंडीशन का पहला कंडीशन फुलफिल करते हो। अगर आपने बेसिक का पहला भी फॉलो किया तो आपका बेसिक फॉलो हो चुका है, क्योंकि और लगा हुआ है, टू को आप देखने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन बेसिक का वन ही फॉलो नहीं हो पाया तो आपके पास एक चांस है कि आप टू को फॉलो कर लो तो भी आपका बेसिक फॉलो हो जाएगा। क्लियर है? लेकिन यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान देना कि आप बेसिक का पहला कंडीशन फॉलो नहीं कर पाते हो तो हम आपको पेनाल्टी देंगे। आपने पहली कंडीशन फॉलो क्यों नहीं की? हाँ, आपके पास चांस है कि आप दूसरी फॉलो कर सकते हो, तो हमने कहा कि दूसरी को फॉलो करने के लिए अब आपका सिस्टम थोड़ा हार्ड हो जाएगा। अब आपको दूसरी में दो कंडीशन फॉलो करनी होगी एक साथ, मतलब कि यहाँ पे एंड लगा हुआ है। तो आपने देखा यहाँ पे क्या दिक्कत हुई, अगर आपने बेसिक का वन फॉलो कर लिया तो टू फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, हम चेक भी नहीं करने वाले। लेकिन अगर आपने बेसिक का वन फॉलो नहीं किया तो बेसिक का टू फॉलो कर सकते हो, लेकिन टू की लेवल अप हो गई क्योंकि आपने वन क्यों नहीं फॉलो किया। तो टू की लेवल अप कैसे हो गई कि टू में दो कंडीशंस हैं और दोनों कंडीशन आपको एक साथ फॉलो करनी होंगी। देखते हैं, इसको हम लिखते हैं स्मॉल ए और इसको लिखते हैं स्मॉल बी। जो पहली कंडीशन है उसने कहा कि आप 60 डेज और more during the previous year.
आप बेसिक का 1 फॉलो नहीं कर पाए तो हम 2 पे आए, क्योंकि हम बेसिक की 1 में 182 डेज नहीं स्टे कर पाए थे किसी कंट्री के अंदर, मतलब इंडिया के अंदर, तो हम 2 में आ गए। तो हम 2 के ए में देखा हमने, हमसे कहा गया कि 60 दिन तो रुके थे इंडिया में, तो हमने कहा हाँ, प्लस अब अगला कंडीशन है कि आपको वो भी फुलफिल करना होगा। अगर मैं 182 डेज, यहाँ ध्यान दीजिएगा, अगर मैं किसी कंट्री में प्रीवियस ईयर में 182 डेज स्टे नहीं कर पाया तो आप बेसिक के 2 में गए। बेसिक के 2 में पहला पॉइंट जो है वो कहता है कि चलो 182 डेज नहीं थे, 60 डेज तो थे प्रीवियस ईयर में। मैंने कहा हाँ 60 डेज तो था। उसने कहा प्लस साथ ही साथ जे बात नहीं मान लो तो मैं आपको बेसिक कंडीशन दे दूंगा। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात बोली गई 365 डेज, 365 डेज और मोर ड्यूरिंग ड्यूरिंग 4 year immediately preceding the previous year। अब आप बोलोगे सर ये आपने क्या लिख दिया, तो देखो मैं आपको समझाता हूँ। इसका मतलब ये है कि मैं प्रीवियस ईयर में 60 डेज तो था, क्योंकि 182 को मैं फॉलो नहीं कर पाया। उसने कहा 60 डे फॉलो किया आपने, मैंने कहा किया। उसने कहा कि फिर आप प्रीवियस ईयर को छोड़ दो, प्रीवियस ईयर को छोड़कर पीछे के 4 साल, अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो अभी हम लोग किस ईयर में हैं, हम लोग हैं 2020। ये हमारी कौन सी ईयर है, असेसमेंट ईयर। तो हमारा प्रीवियस ईयर क्या होगा, 2019, ये हमारी प्रीवियस ईयर है। उसने कहा प्रीवियस ईयर में 60 डेज थे, मैंने कहा हाँ 60 डेज था। उसने कहा प्रीवियस ईयर को छोड़कर पीछे के 4 साल, मतलब कितने साल हो गए, हम लेंगे 18, 17, 16, 15, मतलब हमसे बोला गया 15 से लेके 18 के बीच में क्या आप 365 डेज थे। क्लियर हुआ? तो उसने कहा प्रीवियस ईयर में 60 डेज, प्रीवियस ईयर को छोड़कर उसके पीछे के जस्ट 4 साल पीछे क्या आप 365 डेज अवेलेबल थे? अगर थे तो आपको हम बेसिक का 2 दे देंगे। तो आपने देखा बेसिक कंडीशन फॉलो करने के लिए आपको 1 फॉलो करना था, 1 बहुत आसान था, लेकिन आपने अगर 1 फॉलो नहीं किया तो आपको 2 के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ जाएगी। 60 डे प्रीवियस ईयर में आपका प्रीवियस ईयर का दिन तो कम हो गया, लेकिन अब आपके पास्ट रिकॉर्ड देखे जाएंगे पीछे के 4 सालों में। कौन सा 4 साल? प्रीवियस ईयर को छोड़कर पीछे के 4 साल में आपके 365 डेज या उससे ज़्यादा अवेलेबल आपको होना चाहिए उस कंट्री में, मतलब कि इंडिया में, तब आप माने जाओगे बेसिक कंडीशन फुलफिल किया आपने। क्लियर है? अब हम आते हैं एडिशनल पे। देखो एडिशनल में भी दो कंडीशन है आपके पास। अगर हम बात करें एडिशनल की, एडिशनल में भी आपके पास दो कंडीशन है और दोनों कंडीशन में एंड का यूज़ किया गया है, मतलब कि आपको दोनों कंडीशन फुलफिल करनी होगी अगर आपको एडिशनल फुलफिल करना है तो। और लग गया तो एंड, ठीक है। पहले पॉइंट को हम बोल देते हैं बी का वन और बी का टू। देखो बी का वन आपसे क्या बोलना चाहता है, मैं आपको दिखाता हूँ बी का वन। इसको थोड़ा सा क्लियर कर लिया जाए पहले, और इसको भी हम नीचे कर लेते हैं। यहाँ पे अपने पास स्पेस नहीं है तो हम इसे नीचे ड्रॉ करते हैं और फिर इससे बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। तो मेरे पास एडिशनल में भी दो कंडीशंस हैं, एडिशनल का वन और एडिशनल का टू, और दोनों कंडीशन में मुझे एंड बोल दिया गया है, मतलब कि प्लस बोल दिया गया है, मतलब कि वन और टू एक साथ मैं फॉलो करूँगा। क्लियर है? तो एडिशनल कंडीशन के अंदर भी आपके पास दो कंडीशन है। जो पहली कंडीशन है वो आपको कभी चेक नहीं करनी, वो आपको क्वेश्चन बताया जाएगा हमेशा ही, ठीक है। तो जो पहली कंडीशन है वो क्या है, जो जो बुक में आपको लिखी मिलेगी वो है resident in India at least two out of ten year, ten year नहीं लिखते हैं, ten previous year, ten previous year. इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब है आपका जो बेसिक कंडीशन का पॉइंट है, पॉइंट नंबर ए, वो पॉइंट नंबर ए पीछे के दस सालों में कोई भी दो सालों में आपका होना चाहिए। मतलब मैं पीछे के दस साल में पॉइंट ए बेसिक कंडीशन किसी भी दो साल में इसको मैंने फुलफिल किया हो तो मेरा एडिशनल का पहला कंडीशन फुलफिल हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ एग्जांपल कैसे। मान लो ये मेरे दस साल हैं, four five six seven eight nine ten, ये मेरे दस प्रीवियस ईयर हैं, मतलब मैं जिस साल में था उसके पीछे दस प्रीवियस ईयर, ठीक। मैंने इस पहले साल में मैंने अपना बेसिक कंडीशन फुलफिल किया है, ठीक है। मैंने दूसरे में अपनी बेसिक कंडीशन फुलफिल नहीं की, मैंने तीसरे में कंडीशन फुलफिल नहीं की, चौथे में भी नहीं की, पाँचवें में भी नहीं की, सिक्स्थ में भी मैंने अपनी बेसिक कंडीशन फुलफिल नहीं की, सेवन में भी नहीं की, एट में भी नहीं, नाइन में भी नहीं, टेन में कर रहा हूँ। तो वो कहता है कि पीछे के दस प्रीवियस ईयर में किसी भी दो सालों में अगर आपने अपनी बेसिक कंडीशन फुलफिल की है तो आपने अपना एडिशनल का पहला पॉइंट फुलफिल किया है। अब बेसिक कंडीशन क्या है, ये है आपकी पूरी बेसिक जहाँ लिखा हुआ है वन और टू, कोई भी एक पॉइंट आपको फॉलो करने होंगे पीछे के दस सालों में, तब जाके आप कहलाओगे कि आपने एडिशनल का पहला कंडीशन फुलफिल कर लिया। अब ये इतना लेंदी काम है कि आपको जो क्वेश्चन में दिया ही रहता है हमेशा, नहीं भी दिया होगा हाँ एज्यूम कर लेंगे कि वो फॉलो कर रहा था, ठीक है। सेकंड पॉइंट की बात करते हैं कि सेकंड पॉइंट क्या है सर, ठीक, सेकंड की बात कर लेते हैं। अब जो सेकंड पॉइंट है वही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि वही एडिशनल को कुछ हार्ड बनाएगा, क्योंकि जो पहली पॉइंट है वो तो कॉपी पेस्ट हो गई, वो तो आपने अज्यूम कर लिया खुद से कि फुलफिल होगा या तो क्वेश्चन में दिए दिया गया होगा। लेकिन दूसरी पॉइंट है वो आपको फुलफिल करनी होगी, और वो है सेवन थर्टी डेज और more during the seven year immediately preceding the previous year. मतलब प्रीवियस ईयर को छोड़कर उसके पीछे के सात सालों में सात सौ तीस दिन आप हो इंडिया में, तो आप एडिशनल के सेकंड कंडीशन को फुलफिल कर लेते हो। तो हमने क्या देखा, बेसिक में क्या है, one eighty two days और more during the previous year, नहीं कर पाया तो बेसिक के टू में आएंगे। टू में दो कंडीशन है, दोनों को एक साथ फुलफिल करेंगे। पहला क्या है, sixty day in previous year and साथ ही साथ प्रीवियस ईयर को छोड़कर पीछे के चार सालों में तीन सौ पैंसठ दिन। हमने दोनों फॉलो किया, हम बेसिक फॉलो कर लिया, बेसिक प्लस एडिशनल पे आते हैं। एडिशनल बोलता है कि पहला पॉइंट क्या है, बोलता है कि पीछे के दस सालों में किसी भी दो सालों में आपने बेसिक कंडीशन फुलफिल की हो तो आपका एडिशनल का पहला पॉइंट फुलफिल हो जाएगा। दूसरा कहता है सेवन थर्टी डेज और more during the seven year immediately preceding the previous year. Previous year को छोड़कर पीछे के सात सालों में सात सौ तीस दिन या उससे ज़्यादा अगर आप अवेलेबल हो इंडिया में तो आपको माना जाएगा कि आपने पॉइंट टू भी फॉलो कर लिया। हमने पॉइंट वन टू दोनों फॉलो किया तो हमने एडिशनल फॉलो कर लिया, एडिशनल प्लस बेसिक फॉलो किया तो आपने, आप बन गए ordinary resident. क्लियर है? तो अगर मैं बोलूँ कि मैंने बेसिक, मैं अगर बोलूँ कि ऑर्डिनरी बनने के लिए आपको क्या करना होगा, ordinary resident, तो आपका आंसर होगा कि हम basic condition plus additional condition दोनों फुलफिल करेंगे एक साथ, ठीक है, तो हम बन जाएंगे ऑर्डिनरी। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि नॉट एन ऑर्डिनरी के लिए आपको क्या करना होगा, not an ordinary resident. अगर मैं कहूँ कि नॉट एन ऑर्डिनरी लिए क्या करोगे आप, तो आपको 50 चीज़ फॉलो करनी है, मतलब कि आप सिर्फ फॉलो करोगे बेसिक कंडीशन। अगर आपने सिर्फ बेसिक कंडीशन फुलफिल की तो आप नॉट ordinary resident हो। आपसे कोई पूछे कि non resident कब होऊंगा मैं, तो non resident के लिए आपको कुछ भी फॉलो नहीं करना है, आप एक भी पॉइंट फॉलो नहीं करोगे, कुछ भी फॉलो नहीं होगा, तो आप बन जाओगे non resident. क्लियर हुआ? अब देखो इससे कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो भी देख लेते हैं। एक्सेप्शन ये है कि आप खाली पॉइंट ए मतलब बेसिक कंडीशन की पहली कंडीशन पॉइंट ए वन, यहाँ ध्यान दीजिएगा, बेसिक क्या है ए, बेसिक का भी पहला कंडीशन सिर्फ ए वन ही चेक होगा, ओनली ए वन चेक। हम सिर्फ ए वन चेक करेंगे और बता देंगे क्या वो पर्सन ordinary resident है कि नहीं। सोचो ऑर्डिनरी के लिए आपको दोनों चेक करनी चाहिए थी, लेकिन हम सिर्फ ए वन चेक करके बता देंगे क्या वो ordinary resident है कि नहीं, सिर्फ और सिर्फ इन दो कंडीशन में। जो पहला कंडीशन है वो है कि if India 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 citizen और पर्सन ऑफ इंडिया ओरिजिन, या वो इंडिया में इंडिया की ओरिजिन हो, मतलब उसके पापा दादा इंडिया के हों, India origin, visit India during previous year, ठीक है। और सेकंड पॉइंट है when the Indian citizen leaves the India during the previous year for the purpose of employment, आपने काम के चलते आपको इंडिया से बाहर जाना पड़ा आउटसाइड, ठीक है, तो भी हम मान लेंगे कि आप पॉइंट ए वन फॉलो करो तो आप ordinary resident हो। क्लियर है? और हम बोल सकते हैं और मेंबर ऑफ शिप क्रू, ठीक है। तो हमने कहा जी दो पॉइंट क्या है, दो पॉइंट एक्सेप्शन। अगर आप इंडिया के सिटीज़न हो या इंडिया की ओरिजिन हो और विजिट कर रहे हो इंडिया प्रीवियस ईयर में, तो हम सिर्फ पॉइंट ए वन चेक करेंगे। प्लस साथ ही साथ दूसरा पॉइंट क्या है कि अगर आप एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट के पर्पज़ के चलते इंडिया से बाहर जा रहे हो प्रीवियस ईयर में, या आप मेंबर ऑफ क्रू हो, शिप क्रू, तो भी आपके लिए सिर्फ पॉइंट ए वन चेक होगा। हम ए वन चेक करके ही बता देंगे कि आप ऑर्डिनरी हो कि नहीं। ये आपकी सिक्स वन है जहाँ हमने चेक किया पूरी residential status of individual. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं।
और मैं आपको बता दूं एक बात कि इस चैनल पे आपको income tax की सारी वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि मैं सारी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ free of cost, regular day पे, रेगुलर बेसिस पे। इसी कारण से आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मिलते हैं एक नई वीडियो पे, तब तक के लिए thank you and have a nice day.